अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ मैं अपना किचन नीट एंड क्लीन किस तरह से करती हूँ एंड क्या क्या चीज़ मैं यूज़ में लेती हूँ साफ़ सफाई करने के टाइम, वो मैं आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाली हूँ। जैसे हमारे किचन टाइप की किचन साइड की विंडो जो होती है, वहाँ पर भाप वगैरह जाती है, वो इतना मतलब धूल वूल जम जाता है। अभी हमने इसे ईद पर ही साफ़ करा था, तब भी ये वापस से ऑयली हो जाता है पूरा एंड गंदा हो गया था, तो मैंने सोची क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। हम फिनाइल से साफ़ करते हैं लेकिन उससे नहीं होता है, ऑयलीपन नहीं हटता, उसका जितना भी ऑयल होता है। तो आप यूज़ करिए क्लिनिक प्लस या फिर चिक शैम्पू, ये दोनों में से ही आपको कोई एक शैम्पू यूज़ करना है। आप उसे लगाकर पाँच मिनट या फिर दस मिनट तक छोड़ दीजिए, उसके बाद आप उसे घसिए, इतना नवा जैसा दिखने लगता है हमारा कांच। सो उसको घसने के बाद प्रॉपरली हमें उसको वाइप कर लेना है। एंड उसके बाद जो मैंने आपको डब्बा बताई, वो मैं मूवी देखने गई हुई थी, वहाँ पर एक आ, मुझे पॉपकॉर्न का जो वो आया था डब्बा, उस उसका कवर मुझे बहुत अच्छा लगा था, मैं उसे घर ले आई थी। ऐसे ही मेरे एक पास प्लास्टिक का डब्बा रखा हुआ था, उसी के माप का था, मैंने उसे कट करके उसके ऊपर स्टिक कर दी। एंड मैं आपको बताती हूँ वो किसके लिए मैंने करी थी, आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। यहाँ पर मैं मिक्सर साफ़ करते हुए बता रही हूँ, मतलब कि मिक्सर पे हमें कोलगेट लगाकर घस देंगे तो आप देख सकते हैं कितना न्यू टाइप का दिखने लगा है। वाइट जो होता है ना, वो वाइट चीज़ अगर जो होती है वो बहुत ही जल्दी गंदी हो जाती है, तो उसे हमें ध्यान देना पड़ता है, मतलब उस पर बार बार हम अगर साफ़ नहीं करेंगे तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा गंदी दिखने लगती है। एंड जो हमारा यहाँ पर मिक्सर का मेरा वायर था वो थोड़ा सा छोटा हो गया था, उस पर हमें पेपर टेप लगा देना है। वहाँ पर पानी तो जाएगा नहीं तो सेलो टेप फटेगी नहीं, बस हमें करंट का डर था तो हमने सेलो टेप लगा दी है, वो भी अब ठीक हो चुकी है। यहाँ पर हमें कुछ दिनों में अपना स्विच बोर्ड साफ़ करते रहना है ताकि वो नीट एंड क्लीन दिखे। आप गीला कपड़ा भी फिरा देंगे उससे भी बहुत ही वो नीट एंड क्लीन हो जाता है। अगर आप time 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 to time उसे अगर साफ़ करेंगे तो इतना गंदा नहीं होगा। एंड कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं कि बाद में करेंगे बाद में करेंगे, उससे अच्छा है कि जिस टाइम पे अगर हमें दिमाग में आ जा रहा है उसी टाइम पे हम उसे साफ़ कर ले तो ही बेटर रहता है। यहाँ पर मैंने अपनी एक डी I Y stick कर दी थी जो कि मैंने बना के रखी हुई थी। एंड सबसे इम्पोर्टेंट बात गाइस के जो हमारे घर पर मेहमान आते हैं वो अगर कभी किचन में आ जाए और अलग अलग डब्बे रखे हुए रहते हैं तो अच्छा नहीं लगता है देखने में। सो, जिस टाइप के डब्बे हैं ना आप उसे उस तरीके से रखिए। मेरे पास दो टाइप के थे, आपने देखा, मैंने एक जो मेरा सेम था ऊपर, मैंने अपने जो किचन का ऊपर वाला जो साइड था वहाँ पर मैंने सब सेम डब्बे रखी हूँ एंड नीचे मैंने टोकरी में सब सेम रखी हूँ। इससे दिखने में गंदा भी नहीं लगेगा एंड नीट एंड क्लीन लग रहा था।
इधर जो मैंने डब्बा बनाई थी वो मैं फ़िल्टर के ऊपर रख रही हूँ। उस, उसके ऊपर मैंने बर्तन धोने का जेल, फिनाइल वगैरह ये सब रखी हुई थी, इसलिए मैंने इसको यूज़ में ली थी। एंड यहाँ का मैं वॉलपेपर चेंज कर दी, जिसका मैं क्लिप नहीं ली थी, क्योंकि जो मैं वॉलपेपर मंगवाई थी बहुत ही दिक्कत आ रही थी उसे लगाने में, इसके लिए मैंने उसका क्लिप नहीं ली। एंड जो मैंने वो खोखा बॉक्स बनाई थी वो मैंने मीशो पर देखी थी, वो I think मुझे फ़ोन पर ना उसका प्राइस टू हंड्रेड फिफ्टी के ऐसा कुछ बताया था। इसे मैंने घर में ही बना ली, सिर्फ खो बॉक्स को कट करके ऊपर मैंने कलर कर दी हूँ एंड उसके अंदर मैंने पाटिया बेलन अपना रखी हूँ। एंड ये पूरा हमारा मेरा किचन रेडी हो गया है। एंड यहाँ पर मेरी किचन की विंडो थी, वहाँ पर मैंने इस तरीके का बॉक्स रखी हूँ। उसी में मेरे जो ए, मेरे पास तीन बाउल थे जो कि ऐसे इधर उधर बिखर रहे थे, तो मैंने बॉक्स में करके उसमें रख दी हूँ। इससे जो हमारे बाउल है वो गंदे नहीं होंगे बारी में भी, एंड उससे कवर अप रहेगा, कोई भी देखेगा तो वो गंदा नहीं दिखेगा, एक साइड रहेगा। एंड ये दिखने में भी नीट एंड क्लीन दिखता है। सो आपको मेरा किचन कैसा लगा मुझे कमेंट।